मुझे पूरा विश्वास है कि आपने पिछले वीडियो को पूरा समझ कर उसे अपना अबे होगा आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि श्री विधे से गेहू की खेती में फसल की सिचाई में किन बातों को द्यान में रखना है साथ ही इसमें खरपत्वानी अंद्रन कैसे किया जाता है अरे अरे तुम पूछ रही थी ना कि ओर क्या करना है सो चलो अब हम बताते हैं तुमको क्या करना है नहीं करना है इसमें एक और महतपूर्न चीज है कि सीचाई को कैसे हम लोग करना चाहिए भावी क्यारी तो बना लिए लेकिन सिचाई में क्या ध्यान देना चाहिए देखो आसा सिचाई हम अपने खेट के मिट्टी को देखते हुए जो नमी खेट में रहता है उसके अनुसार हमको सिचाई करना है पहला सिचाई हम बुई के बाद 20-25 दिन बाद हमारा पोधा इतना बड़ा बड़ा आने की 2-1.5 इंची तक हो जाएगा उसके बाद से हम फिर सिचाई करेंगे देखो पहला सिचाई के बाद जब हम दुसरा सिचाई करेंगे तो तीस दिन के बाद दूसरा सिचाई करेंगे फिर उसके बाद से फिर तीस दिन के बाद तीसरा सिचाई करेंगे उसके बाद से फिर जब चोथा सिचाई करेंगे तो बीस या पचीस दिन के बाद से फिर हम लाश्टोला सिचाई करेंगे एक बात और हमको ध्यान रखना है कि हर सिचाई में हमको जीवा अमरीत डालना है तो हम जीवा अमरीत कैसे डालेंगे जब हम सिचाई करेंगे और जहां पानी गिराएंगे वहाँ परी जीवा अमरीत को एक डिबा में ले लेंगे और डीबे को छेट कर देंगे और जहां पानी गिरेगा वहां रख देंगे वहां धीरे धीरे अपने जीवामरीत गिरेगा और हमारा खेट में जहां गेहूं है वहां गेहूं तक पुरा फैल जाएगा श्री विधी से गेहों की खेती में सिचाई के लिए हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना होता है जब तुम बुआई करती थी पूरत चीट के करती थी उसमें तुमको खर-पतवार चुणने में आदमी बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता था और दिकत भी होता था लेकिन जब तुम सिरी विधी से लगाओगी तो तुमको ये दिकत कुछ नहीं होगा आदमी लगाने ज़्यादा आदमी लगाने से कोई दिकत नहीं है तुम वहाँ परी कौनो बीडर को लेके और जब पहला सिचाई करेगी उसके पहले एक बर चलाओ देगी दूसरा लगाने से खर पत्वार तो खतम होता ही है और मीटी भी साथ साथ में मीटी भी हलका हो जाता है और जड़ फैलता है और इसे पोधा बढ़ता है श्रीविधी से गेहु की खेती में निदाई गुड़ाई कैसे करते हैं भावी पिछले बार तो हम लगाए थे तो पुरा कीड़ा खा गिया था गेहु का तो कीड़ा से बचने के लिए कोई उपाय तो बताईए अरे अरे तब से तो हम एही बता रहे हैं अरे हमें तो नहीं बताए थे हमें तो बताए आप बीजुपचार बुआई सीचाए के बारे में रोग बीमारी और कीड़ा के बारे में कहां बताए देखो जब हम बी जुपचार कर रहे थे उसमें जो बी जुपचार किये खेत में जो ट्रैकोडर्मा वाला जो खाद शिड़का किये यही तो आपके गेहूं के फसल को रोग से बचाएगा हाँ अगर पोधे में रोग लग जाए तो हम गोबर ही या खटा मठा दवा काचिड़का हम समय समय पर करेंगे और कीड़ा से बचने का उपाय भावी? कीडा से बचने के लिए हमें एक मेना का जब पोधा हो जाता है तो हर दस-दस दिन में निमास्त्र का च्छिड का करना चाहिए और जरूरत पढ़ने पर अग्नियास्त्र, ब्रहमास्त्र और निर्चाल रसुन का घोल का उप्यों करना चाहिए समझे ना आसा हाँ हाँ इसा ही करेंगे समझोता नहीं करने वाली बाते एक गिहूं की फसल में जरूरत के अनुसार दो से चार सिचाई आवशक है दो हर सिचाई के साथ 100 से 150 लीटर जिवामरत प्रती एकर सिचाई के साथ पानी में मिला दे तीन कोनुविडर की सहता से दो से तीन बार निराई गुड़ाई करें चार फसल में कीटनी अंत्रण ही तू निमास्त्र, ब्रह्मास्त्र, आग्मे अस्त्र का चड़काव बारी बारी से करें पांच, रोगनी अंत्रण के लिए खट्टा मट्टा गोल्ड या गोबर हिंग दवा का चड़काव के प्रियोग करें प्रियोग करें